जैसे कि अभी हम माइनॉरिटीज़ की बात कर रहे थे और alpsankhyagayog minoritycommission की बात कर रहे थे। अभी हाल ही में देश में CAA कानून लागू हुआ है, तो मुझे इस पे थोड़ी सी बात करनी थी because इसमें सिक्स रिलीजन, जो छह रिलीजन है, sikh, बुद्ध, जैन, पारसी, हिंदू और बुद्धिस्ट, इन लोगों के लिए प्रोविजंस दिए गए हैं।
जी, निश्चित तौर पे। हम्म हम्म।
और जैसा कि कहा गया है कि muslim कंट्रीज़ में ये माइनॉरिटीज़ हैं तो इनको शरणार्थी यहाँ पे 2014 के पहले जो आए हैं उनको यहाँ पे एक नागरिकता मिलेगी। तो कुछ क्वेश्चंस जनता के ऐसे भी हैं कि जो म्यांमार में मुस्लिम्स हैं, Rohingya Muslims as a minority वहाँ पे हैं, ऑल्सो ahmadmuslims जो pakistan में जिनको इस्लाम से बर्खास्त किया गया है, तो ये सवाल जनता के हैं, ये मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, उनके लिए सरकार ने प्रोविजन नहीं रखा है।
मैं आपकी बात को क्लियर कर देना चाहता हूँ। मैं आपकी बात को, मैं आपकी बात को बता देना चाहता हूँ। 1947 में देश का बंटवारा हुआ और धर्म के आधार पे हुआ। उसके बावजूद ये वसुधैव कुटुंबकम की जो परिकल्पना है और सहिष्णुता है भारत की, जिसमें ये कहा गया कि जो यहाँ रहना चाहे रह सकता है। हमारी ट्रीटी हुई, हमारा कमिटमेंट हुआ pakistan से कि pakistan अपने माइनॉरिटीज़ का ध्यान देगा और हम अपने माइनॉरिटीज़ का ध्यान देंगे। और अगर कहीं भी पाकिस्तानी माइनॉरिटीज़ को या muslim माइनॉरिटीज़ के साथ कोई प्रॉब्लम होती है तो pakistan उनको लेगा वापस। ये जो मुझे मीडिया चैनल से और जो जानकारी सोर्सेस से प्राप्त हुई वो मैं आपको बताना चाहता हूँ।
जानकारी। सोर्सेस, ठीक,
मैं muslim लीडर से मिला, इनके रिलीजन लीडर जितने हैं, जितने मौलाना साहब हैं हमारे, उन सबसे मिला, मैंने उनसे बात की इस पे। वास्तव में CAA Citizen Amendmentship Act ये किसी की भी नागरिकता लेता ही नहीं है, ये नागरिकता देने का कानून है।
देने का कानून है।
पहली चीज़ तो ये है कि हमारे जो इंडियन मोमडन्स हैं इनको कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो रही है। इस एक्ट से कहीं से भी हमारे muslim भाइयों के लिए कोई भी दिक्कत, इसका कोई क्लॉज ऐसा नहीं है जो उनकी नागरिकता को कहीं से भी छीनता अथवा प्रभावित भी करता हो। तो एक चीज तो मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूं। दूसरी चीज, हमारे जो sikh भाई हैं, आपको पता है pakistan में कितने हमारे गुरुद्वारे थे, 130 से अधिक हमारे ऐतिहासिक स्थल pakistan में छूट गए हैं। गुरु नानक देव जी महाराज की जन्मस्थली हो, चाहे पंजा साहब गुरुद्वारा हो, चाहे कीरतपुर साहब गुरुद्वारा हो, अनेकों अनेक गुरु रामदास जी महाराज का जन्म स्थान है। मेरा आशय आपसे ये कहने का है कि वास्तव में afghanistan में जो अभी पीछे घटनाएं हुई, गुरुद्वारे को जला दिया जाना, आपने देखा माननीय प्रधानमंत्री जी ने किसने हिफाजत से वहां से सिखों को लेके आए। और अभी आपने कुछ सिखों के इंटरव्यूज भी देखे होंगे जो आपका काबुल से लाए गए।
जी।
ऐसे 300 से ज़्यादा लोग तो सिर्फ दिल्ली में एक कॉलोनी में आके बसे हुए हैं, जो कब से अपनी नागरिकता का बाट जो रहे हैं।
CAA नागरिकता को सरलीकरण करता है। अब तो इसमें नियम भी बन गए, हालांकि मैंने नियम नहीं पढ़े हैं। पूर्व में मेरी जानकारी भी ये था कि नियम का सरलीकरण ये किया गया कि पहले नागरिकता के लिए 12 वर्ष का समय लगता था, अब वो एक घटा के एक वर्ष से छह वर्ष के बीच कर दी गई है।
जी।
तो एक तो ये हुआ कि जब कोई व्यक्ति सामान्य तौर पे अप्लाई करेगा तो एक वर्ष के भीतर भी उसको नागरिकता प्रदान की जा सकती है। तो हमारे ऐसे भाई जो अफगान में, bangladesh में, pakistan में हमारे भारतीय मूल के जो अल्पसंख्यक, जो वहां के अल्पसंख्यक हैं, और भारत के मूल नागरिक हैं, बौद्ध, जैन और sikh और क्रिश्चियन जो उस समय हमारे ब्रिटिश आके यहाँ पे रह गए, इनको नागरिकता प्रदान करने का कार-, कानून है CAA.
जैन,
मुस्लिम्स pakistan में, bangladesh में, afghanistan में बहुत आयत में हैं, उन्हीं का देश है वो, धर्म के आधार पे pakistan कंट्री बनी है।
मेजॉरिटी उनकी वहाँ पे।
अब वहां कोई छुटपुट कोई घटना होती है तो उसका भारत थोड़ी जिम्मेदार बैठा है। मेरी बात को समझिएगा, भारत अपने भारतीय मूल के अल्पसंख्यकों को लाना चाहता है, जो वर्ष 2014 से पूर्व में आगे उनको नागरिकता देने का कानून है। वो इसमें किसी को आपत्ति क्यों होनी चाहिए? हमारे किसी muslim भाई की नागरिकता है तो इसे जान ही रही है। तो इसलिए मैं स्पष्ट करना चाहता हूं, CAA किसी भी प्रकार से नागरिकता छीनता नहीं अथवा नाग-, अपितु नागरिकता देने का कानून है। CAA देश के भले के लिए है। इससे हमारे जो sikh भाई, हमारे जो जैन भाई, हमारे जो Sindhi, Sindhi Lucknow में बहुत आके बैठे हैं, जो 91 में आए हैं और उससे पहले आए हैं।
जैन, Buddhist, Parsis.
आपको मैं आपको बताऊं, बेचारों को वहां से मार मारा गया। हमारी sikh बहन बेटियों के साथ वहां बेअदबी की जा रही है, जबरदस्ती उनका धर्म परिवर्तन करा के muslim किया जा रहा है। कितने बड़ी जनसंख्या हमारी थी पार्टीशन के समय pakistan में, आज चंद लोग बचे हैं। तो ऐसे में अगर उनको प्रोटेक्शन दिया जा रहा है तो इसमें किसी को आपत्ति नहीं होनी चाहिए।
Myanmar is also a neighbour country to us. तो जो rohangiyamuslims वहाँ पे बुद्धिस्ट कंट्री में माइनॉरिटीज हैं,
किसी और कंट्री में किसी और उन, उनके सिटीजन के लिए हम क्यों,
क्योंकि muslim भी कहीं एक, एक तरीके से इंडिया का हिस्सा है, भाई हैं हमारे।
मेरी बात को समझिएगा, किसी भी तो मुस्लिम्स के लिए मैं यही बोल रहा हूं ना, जब 47 का डिवाइडेशन हुआ है, पार्टीशन हुआ, तो मुस्लिम्स ध-, ये धर्म के आधार पे हुआ है।
जी।
तो उस समय ये तय हुआ है कि अगर उस, अ, muslim को कोई भी जो वहां के अल्पसंख्यक, पाकिस्तानी मूल के जो भी अल्पसंख्यक हैं, उनके साथ कोई दिक्कत होती है, वो जहां भी रहेंगे तो उनको वापस बुला लिया जाएगा।
ओके,
भारत ने कहा हम अपने अल्पसंख्यकों का प्रोटेक्शन रखेंगे। आज भारत उसी दिशा में कार्य कर रहा है, तो इसमें किसी को आपत्ति नहीं होनी चाहिए।
ओके, आपत्ति नहीं, बिकॉज ये ऑपोजिशंस के स्टेटमेंट्स, नेगेटिव कमेंट्स और
देखिए, अपोजिशंस की स्थिति तो ये है कि, अ, कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना, खुद कुछ किया नहीं।
और वास्तव में अल्पसंख्यकों के नाम पे सिर्फ वर्ग विशेष को उनका अपीचमेंट करना और जो इस देश की आत्मा थी सिखों के हमारे गुरुद्वारों पे बुलडोजर चलाना, हमारा नरसंहार कराना, हमारी बहन बेटियों से बेअदबी करने के अलावा कुछ नहीं किया है।
कुछ नहीं किया।
सिखों को कुछ नहीं दिया गया, सिखों से सिर्फ लिया गया, मारा गया, छीना गया। sikh सिर्फ इस देश में, मैं स्पष्ट बोल रहा हूं, नींव का पत्थर बन के रह गए। sikh को अगर किसी ने सम्मान देने का कार्य किया तो योगी जी ने किया, modi जी ने किया।
योगी जी I hope आज आपको सबको क्लिप बहुत पसंद आई होगी। कमेंट सेक्शन में please give us a feedback, clip आपको कैसी लगी, और सब्सक्राइब करना, Instagram पे फॉलो करना ना भूलिएगा। Signing off on the RST show.